हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का target Adda study YouTube channel पर। तो दोस्तों कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे और अपने cgl 2022 के एग्जामिनेशन की मेंस की प्रिपरेशन अच्छे तरीके से कर रहे होंगे। अब दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले जो cgl 2022 का एग्जामिनेशन है इसमें वैकेंसी कितनी है, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट इस चीज़ को लेकर परेशान हैं कि वैकेंसी कितनी है, cgl 2022 में ज़्यादा है। अभी आपने देखा कि जो नोटिफिकेशन आया था उसमें आपको देखने को मिलता है ट्वेंटी थाउजेंड प्लस, यानी कि अप्रॉक्स ट्वेंटी थाउजेंड देखने को मिले थे आपको, ठीक है। लेकिन उसके बाद काफ़ी सारे आपने आरटीआई वगैरह काफ़ी सारे यूट्यूब वीडियो भी देखे होंगे कि इसमें बीस हज़ार वैकेंसी है, पच्चीस हज़ार वैकेंसी है, कुछ लोग तीस हज़ार बोल रहे हैं, कुछ पैंतीस, कुछ अड़तीस, कुछ चालीस, कुछ चालीस प्लस भी बोल रहे हैं, ठीक है। काफ़ी सारे आरटीआई भी आपने देखे होंगे जो भी कई सारे यूट्यूब चैनल पे सब लोग अपने अपने अलग अलग लगाए थे, तो उसमें अपने अपने हिसाब से उन्होंने वैकेंसीज़ को बताया कि कितनी वैकेंसी cgl 2022 में देखने को मिल सकती है, ठीक है। अब उसी हिसाब से जितनी वैकेंसी होगी उसी हिसाब से नंबर ऑफ कैंडिडेट सेलेक्ट किए जाएंगे मेंस के एग्जामिनेशन के लिए, ठीक है। अब देखिए जो सबसे पहले अगर हम बात करें जो वैकेंसी है, वैकेंसी देखिए अभी नोटिफिकेशन में आपको ट्वेंटी थाउजेंड प्लस देखने को मिला, आरटीआई में भी कुछ वैकेंसीज आपको देखने को मिले कि जो इंक्रीज की गई हैं, लेकिन अभी जो एक्चुअल वैकेंसी है वो आपको नहीं पता है, ना ही किसी आरटीआई के थ्रू आप पता कर सकते हो। वो एक्चुअल वैकेंसी आपको cgl की जो है एसएससी के द्वारा ही पता चलेगी। तो आप सभी इस चीज़ को लेकर बिल्कुल भी परेशान ना हो कि वैकेंसी कितनी है। अगर आपके स्कोर अच्छे हैं तो आप अपनी प्रिपरेशन करिए, ठीक है। और जैसे आपने इतने दिनों तक वेट कर लिया, आज आपके चालीस बयालीस चौवालीस दिन हो, हो चुके हैं आपके एग्जामिनेशन के, तो जैसे आपने इतने दिन वेट किया है वैसे कुछ दिन और वेट के लिए हो सकता है मंथ के लास्ट में, यानी कि जो जनवरी एंडिंग तक होने में आपको वैकेंसी रिलीज़ कर दी जाए। क्योंकि जब cgl 2021 था उसमें जब रिजल्ट आया था मेंस का, सॉरी जो प्रीलिम्स का रिजल्ट आया था उसके एक हफ्ता पहले, यानी कि आपका जो रिजल्ट था वो चार चार सात को आया था, ठीक है, जैसा मुझे याद है चार सात दो हज़ार बाईस को आपका जो है रिजल्ट आया था प्रीलिम्स का, और आपका अट्ठाईस तारीख को आपका अट्ठाईस छः, ठीक है, यानी कि जून में अट्ठाईस छः को आपको वैकेंसी डिक्लेयर कर दी गई थी कितनी वैकेंसी आपको cgl 2021 में देखने को मिल रही है, ठीक है। और अगर बात करें मेंस का जो डेट है वो तो डेट भी उसी दिन आपको जब cgl का रिजल्ट टायर वन का आया था उसी में भी मेंशन कर दिया गया था कि जो आपका मेंस का एग्जामिनेशन है वो इतने में होगा, यानी कि 35 दिन का आपको गैप मिला था जिसमें जो 2021 का एग्जामिनेशन हुआ था, और ऐसा ही देखने को मिला था जो cgl 2020 का हुआ था, उसमें भी जब टीयर वन का रिजल्ट आया था उसी टाइम आपको बताया गया था कि आपका जो टीयर टू है वो कब होगा। तो आप लोग अगर इस चीज़ को लेकर परेशान हो रहे हो कि कब कितनी वैकेंसी है, या फिर मेंस कब तक होगा, या फिर जो आपका कितने दिन का टाइम मिलेगा cgl टायर वन से टायर टू के बीच में। तो आपको कुछ दिन और वेट कर लीजिए, आपका रिजल्ट भी आने वाला होगा, ठीक है। अगर इकतीस जनवरी तक नहीं आया तो फरवरी के फर्स्ट वीक में तो आपको हर हाल में आपको आपका रिजल्ट देखने को मिलेगा CGL 2022 के टायर वन का, ठीक है। और उसी टाइम आपको ये भी पता चलेगा कि वैकेंसी, उससे एक हफ्ता पहले ही पता चल जाएगा कि वैकेंसी कितनी है, ठीक है। और देखिए अगर बात करें जो नंबर ऑफ कैंडिडेट्स हैं कितने लिए जाएंगे, तो नंबर ऑफ कैंडिडेट्स अभी अभी रिसेंट जो भी तीन चार रिजल्ट मैंने देखा, जैसे स्टेनो हो गया, एसएससी जेई हो गया और सीपी हो गया, तो उसके हिसाब से अगर देखा तो पंद्रह से सोलह गुने बच्चे आप अभी तक लिए गए हैं, ठीक है। तो इस चीज़ के लिए बिल्कुल भी परेशान ना हो कि दस गुने पाँच गुने इस तरह जो भी है, नियर अबाउट दस गुना तो लेना ही लेना है एसएससी को, लेकिन काफ़ी सारे प्रोसेस है उसमें। देखिए जो पेपर है वो तो पेपर है, उसके अलावा आप देख रहे होंगे कंप्यूटर का सेक्शन है वहाँ भी क्वालिफाइंग किया गया है, टाइपिंग है वहाँ भी क्वालिफाइंग किया गया है। तो इसलिए एसएससी मेरे ख्याल से पंद्रह गुना बच्चों को लेगा ही, अगर पंद्रह नहीं लेगा तो तेरह से चौदह गुना को तो लेगा ही लेगा, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, और आगे कोई भी अपडेट होगी तो आप सभी को अपडेट कर दूंगा मैं। इसलिए आप इन सब चीज़ों में अपना टाइम बिल्कुल भी ना वेस्ट करें कि वैकेंसी कितनी है, कब तक रिजल्ट आएगा और कितने दिन का गैप मिलेगा। तो ये सब चीज़ें जो भी अपडेट होगी मैं आप सभी को अपडेट करता रहूँगा। इसलिए अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने उन सभी दोस्तों तक जो भी CGL या फिर CHSL या फिर एसएससी की जो भी एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे होंगे, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, थैंक यू।